गुड मॉर्निंग। <clears throat> आज हम लोग विद्युत आवेश एवं क्षेत्र electric charge and field NCERT chapter number one के वीडियो सात लेकर के मिल रहे हैं। पिछला वीडियो में जो हमने हम बात की थी वो कुलाम्स लॉ के बारे में बात किए थे। कुलाम्स लॉ क्या है? तो दो आवेशों के बीच लगने वाला विद्युतीय बल आवेशों के परिमाण के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसके बाद हमने फार्मूला डेराइव किया था, दो आवेशों के बीच लगने वाले बल का एकमात्र सूत्र होता है एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर। दो आवेशों के बीच लगने वाले बल का एकमात्र सूत्र होता है एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर। और यहीं पर हमारा थ्योरी समाप्त हुआ था। लेकिन आज हम कुलाम्स लॉ की जो फार्मूला पढ़ाए थे, कुलाम्स लॉ के बारे में हमने जो बताया था, उसी पर आधारित कुछ नोट पढ़ेंगे, उसी पर आधारित कुछ फार्मूला, कुछ पॉइंट्स हम लोग जानेंगे आज के पूरे वीडियो में। उसके पहले हम लोग कुछ बात पर चर्चा कर लें। जैसे कि सबसे पहले हम पहले भी आप लोगों को बहुत बार बोल चुके हैं, आप आरा में आ जाइए, सब लोग जितने भी लोग हैं आरा में आकर के पढ़ाई कीजिए। आरा में आकर के पढ़ाई कीजिएगा तो नेट प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। नेट जो बहुत से बच्चे का फ़ोन आ रहा है, कुछ लोगों का समस्या है कि सर हमारे यहाँ इंटरनेट नहीं रहता है या नेट नहीं रहता है, जो भी है, या कुछ लोग सर रूम रेंट के बारे में बात कर रहे थे। तो आप यदि आरा में रह करके पढ़ाई करेंगे तो रूम रेंट वाली समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। रूम रेंट के बारे में जब कहते हैं कि सर रूम रेंट मेरा देना है या रूम खाली करना है, तो आप आरा में रहकर पढ़ाई करेंगे तो समस्या ही ख़त्म हो जाएगी। अब ज़रूरी नहीं कि कोचिंग रहेगा तो ही हम रूम पर रह के पढ़ाई करेंगे। हाँ, आरा में रहकर पढ़ने के बहुत से फ़ायदे हैं। एक केवल आपको पढ़ाई ही होगा, पढ़ाई के अलावा दूसरा आप कोई काम नहीं कर सकते। उसके बाद में आप टीचर से हमेशा मुलाकात कर सकते हैं, टीचर से हमेशा टचअप में रह सकते हैं, इंटरनेट की समस्या खत्म हो सकती है। इस तरह से बहुत सी समस्याएँ ख़त्म हो जाएंगी आपकी। इसके बाद में जो कॉलेज से रिलेटेड एक काम के बारे में बात कर ले थोड़ा सा। कॉलेज में आप लोगों का आजकल रजिस्ट्रेशन, डमी रजिस्ट्रेशन आया हुआ है, उसको चेक करना है कि डमी रजिस्ट्रेशन सही है कि नहीं है। तो सब लोग देख रहे हैं, सब लोगों का ठीक ही है, कोई जिनका सही है उनको कॉलेज में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिनका गलत है उनको कॉलेज में जाना पड़ेगा। लेकिन बहुत से बच्चे अपना नाम ध्यान नहीं रख पाते हैं। हम देखते हैं मोबाइल में फॉर्म भरते हैं, जैसे कुछ लोग विकास कुमार, जैसे मान लीजिए मेरा नाम है विकास कुमार यादव, तो कुछ बच्चे कहीं कहीं विकास कुमार लिख देते हैं, कहीं विकास यादव लिख देते हैं, इस तरह से कहीं कहीं मिस्टेक कर जाते हैं। तो आपको ये नोटिस करना होगा कि हम एक ही नाम मेरा लिखा हुआ है। कुछ बच्चों का जैसे मान लीजिए किसी के पिताजी का नाम है चंद्रभूषण सिंह, थोड़ा सा एक एग्जाम्पल समझिएगा, चंद्रभूषण सिंह, और ये चंद्रभूषण सिंह लिखने का ये एक दूसरा शैली भी है, थोड़ा समझिएगा, ये भी आपका एक मिस्टेक होगा। चंद्रभूषण एक ही में है यहाँ पर, और यहाँ में है चंद्र अलग, भूषण अलग और सिंह अलग। तो आपको ये देखना होगा मैट्रिक के सर्टिफिकेट में कि चंद्रभूषण सिंह, जैसे मान लीजिए पिताजी का नाम है या रामचंद्र सिंह नाम है या श्याम किशोर सिंह, इस तरह से जो डबल नाम वाले हैं, आपको ये देखना होगा कि दोनों नाम एक ही में है कि अलग-अलग है। ये भी आपका मिस्टेक है। यदि एक ही में है और अलग-अलग लिखा हुआ है तो भी गलत है, यदि अलग-अलग आपका मैट्रिक में है और इंटर में एक ही है तो भी आपका ये मिस्टेक है। तो ये मिस्टेक ऐसा मिस्टेक है जिस पर बहुत से स्टूडेंट का ध्यान नहीं जाता है, बहुत से स्टूडेंट इस पर नज़र नहीं दे पाते हैं, बहुत से स्टूडेंट इस पर फोकस नहीं कर पाते हैं। तो इसको ज़रूर आप लोग नोटिस कीजिएगा। इसके बाद हम थोड़ा सा एक और पॉइंट पर चर्चा कर लेते हैं। जैसे जितने लोग ये मोबाइल में साइन अप किए हैं, हम बार बार ये बोल रहे हैं कि मोबाइल में एक ही बार साइन अप करना है। ये बार बार हम आप लोगों को बोल रहे हैं कि मोबाइल ऐप में एक ही बार साइन अप करना है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत से लोग माने चार पांच बार साइन अप कर रहे हैं। तो हम अब ऐसे बच्चों से तंग आ चुके हैं, तो हम उनको जो है कुछ कड़ा एक्शन लेंगे, यानी उनके अकाउंट को हम ब्लॉक कर सकते हैं। इसलिए यदि आपको प्रॉब्लम हो तो हमेशा हम बोलते हैं आप फ़ोन करके समस्या को ख़त्म कर लीजिए, आप बार बार साइन अप मत करिए। आपको प्रॉब्लम हो रहा है आप फ़ोन कर लीजिए। दूसरी बात, जो फ़ोटो नहीं लगाए हैं, जो स्टूडेंट फ़ोटो के जगह पर इमेज कोई लगा दिए हैं, फूल लगा दिए हैं, शायरी लगा दिए, वैसे लोगों से हम बार बार बोल रहे हैं कि अपना इमेज चेंज करें, अपना फ़ोटो चेंज करें। यदि आप नहीं चेंज करिएगा तो हम वैसे बच्चों के अकाउंट डिलीट कर देंगे। और एक आखिरी जो बात है वो हम कहना चाह रहे हैं कि हम अब प्रोग्राम कर रहे हैं कि हम भी अब लाइव क्लास भी लेंगे। ये वीडियो बना बना करके तो डालेंगे ही, साथ ही साथ अब लाइव क्लास की भी व्यवस्था हम करने जा रहे हैं। कुछ ही दिनों में लाइव क्लास हम आप लोगों को लेंगे, लाइव क्लास से अब हम पढ़ाना स्टार्ट करेंगे। तो अब हम लोग टॉपिक पर वापस आते हैं, शुरुआत करते हैं टॉपिक की। ध्यान दीजिएगा। तो अभी हम लोग कूलम्ब्स लॉ के नोट पर बात करेंगे। कूलम्ब्स लॉ के नोट क्या है, तो नोट नंबर वन में जैसे हम बात करते हैं कि फार्मूला हम पढ़ाए थे, याद होगा, F equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two बटा आर स्क्वायर।
F equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square. ये हवा में दो आवेशों के बीच लगने वाले बल के सूत्र है और हम ये भी बता चुके हैं कि हम लोग को माध्यम हमेशा हर जगह हवा ही पढ़ना है, दूसरा माध्यम नहीं पढ़ना है। इसलिए ये माध्यम के जो कन्फ्यूजन है उस पर तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत ही नहीं है, उस पर आपको माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं है। ये मान के हमेशा चलना है कि माध्यम हम लोग को हवा ही रहेगा। तो दो आवेशों के बीच हवा में लगने वाले बल का यह सूत्र है जिसके हम बात कर रहे थे। अब आप नोटिस करिएगा कि चार का मान तो चार है, पाई का मान बाईस बटा सात या तीन दशमलव एक चार, एप्सिलॉन not का मान आठ दशमलव आठ पाँच गुना दस के पावर माइनस बारह, यानी ए का मान पता है, चार का मान पता है। जैसे हम बात करें one by four pi epsilon naught, तो इसमें सबका मान पता है, एक का मान पता है, चार का मान पता है, पाई का मान पता है, एप्सिलॉन not का मान पता है, इन सब का मान पता है। तो इन सब का मान बैठा करके सॉल्व कीजिएगा, गुना भाग करके, तो फाइनल आपका इसका वैल्यू आएगा नौ गुना दस के पावर नौ newton metre square coulomb inverse two, newton metre square coulomb inverse two. इसको आप लोग नोटिस करिएगा। अच्छा, एक पॉइंट आया था पीछे वाला जो पेज भेजे थे हम, एप्सिलॉन not का वैल्यू लिखे थे आठ दशमलव आठ पाँच गुना दस के पावर माइनस बारह newton inverse metre inverse two coulomb square, ऐसा हमने आपको बोर्ड पर लिखा था। लेकिन जो पेज भेजे हैं, पेज में यहाँ पर माइनस वन मिस्टेक से लिखा हुआ था, उसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, ज़रूर ध्यान दे दीजिएगा कि क्या लिखा हुआ है। तो पेज में माइनस वन दिया हुआ था, तो इसको आप लोग करेक्ट कर लेंगे, सुधार कर लीजिएगा। अब हम यहाँ आते हैं F equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square. तो one by four pi epsilon naught का मान जो है नौ गुना दस के पावर नौ newton metre square coulomb inverse two होता है। ये अब कहीं भी न्यूमेरिकल आपको बनाना है, कहीं भी इस सूत्र का इस्तेमाल करना है, तो इस सूत्र का इस्तेमाल करते समय one by four pi epsilon naught के जगह पर डायरेक्ट आप अब आप इतना रख सकते हैं। किसी भी न्यूमेरिकल में आप one by four pi epsilon naught का मान अलग अलग रखने के बजाय डायरेक्ट नौ गुना दस के पावर नौ आप रख सकते हैं। ये ज़रूर नोटिस करिएगा कि one by four pi epsilon naught का मान डायरेक्ट आपको नौ गुना दस के पावर नौ रखना है। कहीं भी इसका मान अब आपको अलग अलग रखने की ज़रूरत नहीं है, ये प्रैक्टिकल वैल्यू है, डायरेक्ट अब नौ गुना दस के पावर नौ आप मान रखेंगे, ये ज़रूर नोटिस करिएगा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं नोट नंबर टू की। ये नोट नंबर वन हुआ। नोट नंबर टू की बात करें तो हवा के लिए हवा के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू है एक। हवा कहें, वायु कहें, बताए थे हम, निर्वात कहें, शून्य कहें, मुक्त आकाश कहें, तो हवा के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू होता है एक, और धातु के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू होता है अनंत। हवा के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू होता है एक, धातु के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू होता है अनंत। यानी हम कह सकते हैं कि एप्सिलॉन आर का जो वैल्यू है वो एक से लेकर अनंत तक होता है। याद रखिएगा, एप्सिलॉन आर का जो वैल्यू है, एप्सिलॉन आर के जो रेंज है, रेंज कहें, परास कहें, कि एप्सिलॉन आर का जो वैल्यू है वो एक से लेकर अनंत तक होता है। यानी एप्सिलॉन आर का वैल्यू एक से कम नहीं हो सकता और अनंत से ज़्यादा तो कुछ होता ही नहीं, तो बातें छोड़ दीजिए। तो एप्सिलॉन आर का वैल्यू कम से कम होगा तो एक होगा और अधिक से अधिक होगा तो अनंत होगा। एप्सिलॉन आर का वैल्यू कम से कम होगा तो एक होगा, अधिक से अधिक होगा तो अनंत होगा। इस पर ज़रूर आप लोग नोटिस करिएगा कि एप्सिलॉन आर का वैल्यू कम से कम एक और अधिक से अधिक अनंत होगा। इस पर एक क्वेश्चन पूछता है, हम उस क्वेश्चन की चर्चा थोड़ा सा यहाँ पर कर दे रहे हैं कि किसी पदार्थ की, किसी अचालक पदार्थ की, किसी अचालक पदार्थ की परावैद्युता, परावैद्युतांक हो सकता है। ऑप्शन है जीरो, जीरो दशमलव पाँच, माइनस एक और पाँच। ये आपका दिया हुआ है। एक क्वेश्चन है, हम बोर्ड पर लिखे हैं कि किसी अचालक पदार्थ की परावैद्युतांक हो सकता है। ऑप्शन में है ए का मान जीरो, बी का मान जीरो दशमलव पाँच, सी का मान माइनस एक और डी का मान पाँच। ये आपको दिया हुआ है। इसमें आपको आंसर चूज करना है कि क्या आंसर होगा। अब हम बात करेंगे इसका सही आंसर होगा पाँच। तो जिनका पाँच होगा वो बहुत अच्छी बात है, उन्होंने पकड़ लिया, लेकिन जिन्होंने नहीं पकड़ा वो आप नोटिस करिए यहाँ पर परावैद्युतांक एप्सिलॉन आर का वैल्यू कम से कम एक होगा, एक से कम होगा नहीं, कम से कम एक होगा और अधिक से अधिक अनंत होगा। एप्सिलॉन आर का वैल्यू कम से कम एक और अधिक से अधिक अनंत, तो कम से कम एक, तो जीरो तो एक से कम है ना, और एप्सिलॉन आर का वैल्यू एक से तो कम होता नहीं है, इसलिए ये आपका होगा नहीं, एक से कम एप्सिलॉन आर का वैल्यू हो ही नहीं सकता। जीरो दशमलव पाँच तो एक से ये भी कम है, एप्सिलॉन आर का वैल्यू एक से कम हो ही नहीं सकता और यहाँ पर एक से कम यानी जीरो दशमलव पाँच है तो ये भी पॉसिबल नहीं है।
इसके बाद एप्सिलॉन आर का वैल्यू माइनस एक दिया हुआ है, तो फिर वही बात हम बार बार बोल रहे हैं कि एप्सिलॉन आर का वैल्यू एक से कम नहीं हो सकता, तो ये भी एक से कम है इसलिए ये भी नहीं हो सकता, और एक से लेके अनंत तक होता है और एक से अनंत के बीच में पाँच है, इसीलिए आपका ये आंसर होगा। इस तरह से आपको पॉइंट पर कवर करना है कि कैसे सवाल पूछ सकता है, ये आप पे डिपेंड करता है कि कितना आप कवर करते हो। तो नोट नंबर वन में है कि one by four pi epsilon naught का वैल्यू डायरेक्ट आपको याद रखना है, नौ गुना दस के पावर नौ newton metre square coulomb inverse two, और हवा के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू एक, धातु के लिए एप्सिलॉन आर का वैल्यू अनंत, और एक से लेकर इसका मान लो अनंत तक होता है। ये एप्सिलॉन आर का रेंज हुआ, एप्सिलॉन आर का परास हुआ। एप्सिलॉन आर का जो रेंज है वो कम से कम एक और अधिक से अधिक अनंत होता है, यानी एक से लेकर अनंत तक होता है। तीसरा पॉइंट हम आपको चर्चा करने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। नोट नंबर हम तीन की बात करें, ध्यान देंगे आप लोग। देखिए, सभी स्टूडेंट की समस्या तो ख़त्म नहीं हो सकती, एक से एक स्टूडेंट की समस्या है, बहुत से स्टूडेंट की बहुत तरह की समस्याएं हैं, तो सभी स्टूडेंट की समस्याएं ख़त्म नहीं हो सकती। सभी स्टूडेंट एक से एक समस्या लेकर के आते हैं, किन्हीं का कुछ समस्या है, किन्हीं का कुछ समस्या है। तो अपनी प्रॉब्लम को कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा कम करें। मेरे पास दस प्रॉब्लम है तो दस प्रॉब्लम को कम करके नौ प्रॉब्लम, आठ प्रॉब्लम, यानी कम करने की कोशिश करें। और ध्यान दीजिएगा अब अगला पॉइंट पर। तीसरा हमारा एक पॉइंट है epsilon equal to epsilon naught into epsilon R. Epsilon equal to epsilon naught into epsilon R. इसका मतलब हुआ कि यदि हम, देखिए थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा, हमें बात करें तो ये है परावैद्युतांक, ये है शून्य यानी वायु के लिए परावैद्युतांक, और ये है माध्यम के परावैद्युतांक, लेकिन ये है केवल परावैद्युतांक जिसकी बात करें तो ये हमारा परावैद्युतांक है, या जिसको हम विद्युतशीलता कहते हैं, ये विद्युतशीलता है, ये वायु की परम विद्युतशीलता है और ये माध्यम की सापेक्षिक विद्युतशीलता है, लेकिन ये केवल विद्युतशीलता है। तो epsilon equal to epsilon naught into epsilon R, ये भी एक आपका ऑब्जेक्टिव है, पॉइंट है, नोटिस करिएगा कि epsilon equal to epsilon naught into epsilon R, इसको जरूर आप लोग पॉइंट पर नोटिस करेंगे। नोट नंबर हम चार की यदि बात करते हैं तो अब हम के, जैसे आप सूत्र पढ़े थे याद होगा, F equal to K into Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर. जिनको याद नहीं आ रहा होगा हम उनको बता दें, ये समीकरण तीन था, पिछला वीडियो के ये समीकरण तीन था। समीकरण तीन में ये पॉइंट हम लोग को मिला था F equal to K into Q one into Q two बटा में R square. F equal to K into Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर. एक ज़रूरी सूचना है, थोड़ा सा नोटिस करिएगा कि केजी रोड चूँकि बंद है, लॉकडाउन फिर से लग गया है आरा में, तो कुछ माने प्रॉपर आरा में लॉकडाउन नहीं लगा हुआ है, सब जगह लॉकडाउन नहीं है, कुछ खास इलाकों में लॉकडाउन लगाया गया है। तो केजी रोड में लॉकडाउन लगा है, इसीलिए हम लोग का ऑफिस जो है अब मान के चलिए कि लगभग दस दिन तक बंद रहेगा, माने एक हफ्ता तक बंद रहेगा। तो ऑफिस में हमसे मुलाकात नहीं होगी, लेकिन यदि आपको हमसे मुलाकात करना है, प्रॉब्लम है, आप आरा में आते हो तो फ़ोन कीजिएगा, तो ज़रूर हम लोग मुलाकात कर सकते हैं। लेकिन ऑफिस में इधर नहीं आइएगा क्योंकि केजी रोड पूरा ब्लॉक किया गया है, केजी रोड पूरा बंद है। ज़रूर इस इन्फॉर्मेशन को समझिएगा। तो F equal to K into Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर जो दिया हुआ है, अब हम लोग इसी के के मात्रक और बीमा की बात करेंगे कि इस के का मात्रक और बीमा क्या होगा। तो एफ बल है, बल का मात्रक न्यूटन, के का तो निकालना है, क्यू वन आवेश है, आवेश का कुलाम, क्यू टू आवेश है, आवेश का कुलाम, आर दूरी है, दूरी का मीटर, स्क्वायर दिया है तो स्क्वायर, तो newton metre square, metre square जो बटा में इधर गुना में चला गया, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर और ये हो गया कुलाम स्क्वायर, कुलाम स्क्वायर फिर से बटा में आ जाएगा, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर बटा में coulomb square equal to K, coulomb square ऊपर चल जाएगा तो फाइनल हो जाएगा newton metre square coulomb inverse two. यही हमारा के का मात्रक हुआ, जो आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर भी लिखे हैं, यहाँ पर जो के का मात्रक लिखे हैं newton metre square coulomb inverse two, वही मात्रक यहाँ भी है, K equal to newton metre square coulomb inverse two. One by four pi epsilon naught, यही के का वैल्यू है, ये के के जगह पर इतना था तो इसका मान इतना हुआ, मात्रक हमारा newton metre square coulomb inverse two हुआ। मात्रक कैसे आया तो ये हमने आपको निकाल करके दिखा दिया। अब हम बीमा की बात करेंगे कि के की बीमा कैसे निकालेंगे, के की बीमा कितनी होती है, ध्यान दीजिएगा। के की बीमा के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। मोबाइल में बार बार हम बोल रहे हैं एक ही बार साइन अप करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, किसी भी तरह एक बार आपने साइन अप कर दिया, नहीं खुल रहा है, फ़ोन कीजिए, फ़ोन करके अपनी समस्या ख़त्म कीजिए। ये नहीं कि एक बार नहीं खुल रहा है तो फिर दूसरी बार साइन अप कर दिए, फिर दूसरी बार नहीं खुला तो तीसरी बार साइन अप कर दिए, ये बेवकूफ़ों की निशानी है। इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ज़रूर आप लोग ध्यान दीजिएगा।
अब हम आगे आते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, के की बीमा के बारे में बात करें। ये के का मात्रक हुआ, के की बीमा के बारे में बात करें, न्यूटन यानी बल, और बल का बीमा होता है M L T inverse two. Newton यानी बल, बल का बीमा होता है M L T inverse two. Metre यानी दूरी, मीटर दूरी, दूरी का बीमा होता है एल, और स्क्वायर दिया है तो एल स्क्वायर। सी कुलाम, कुलाम आवेश, आवेश का बीमा I T के power minus two. Coulomb, coulomb आवेश, आवेश के बीमा I T, I T के पावर में माइनस टू। इसको सॉल्व करेंगे तो एम एल और L square, L cube T inverse two, इसके बाद I inverse two T inverse two, जो I T के पावर माइनस टू दिया हुआ है तो I inverse two T inverse two, M L cube T के पावर माइनस टू और टी के power minus two minus four, I के power minus two, M L cube T inverse four I inverse two, ये आपका के का बीमा हुआ। ये के का मात्रक था और ये के का बीमा हुआ। अब हम बात करेंगे एप्सिलॉन not के मात्रक और बीमा के बारे में। पाँच नंबर नोट देखिएगा, एप्सिलॉन not का मात्रक एवं बीमा, एप्सिलॉन not का मात्रक एवं बीमा। तो चूंकि के बराबर हम बात करें one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught, तो के का मात्रक हो गया newton metre square coulomb inverse two, newton metre square coulomb inverse two. One संख्या है, संख्या का तो कोई मात्रक बीमा नहीं होता। चार संख्या है, संख्या का कोई मात्रक बीमा नहीं होता। पाई संख्या है, संख्या कोई मात्रक बीमा नहीं होता। तो ये सब आपके खत्म हो गए। एप्सिलॉन not का तो निकालना है, एप्सिलॉन not का मात्रक हमें निकालना है। अब हम क्या करेंगे, तो एप्सिलॉन not को ऊपर लेके आ जाएंगे और इनको नीचे लेके चले जाएंगे। तो एप्सिलॉन not बराबर हो गया one by newton metre square coulomb inverse two. Epsilon naught बराबर, अब ये ऊपर जाएगा तो न्यूटन ऊपर जाएगा तो न्यूटन इनवर्स, मीटर स्क्वायर ऊपर जाएगा तो मीटर इनवर्स टू, और कुलाम इनवर्स टू ऊपर जाएगा तो कुलाम स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो गया एप्सिलॉन not का बीमा, सॉरी मात्रक।
ये आपका एप्सिलॉन not का मात्रक हुआ, जिसको आप लोग नोटिस करेंगे। अब हम एप्सिलॉन not की बीमा की बात करेंगे। एप्सिलॉन not का मात्रक निकाल दिए, एप्सिलॉन not की बीमा ध्यान दीजिए। एप्सिलॉन not की बीमा आप लोग ध्यान देंगे क्या होगा। एप्सिलॉन not की बीमा के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिएगा। Epsilon naught equal to one by, जैसे नोटिस करिएगा वन बाई एप्सिलॉन not है, तो यहाँ पर मात्रक निकालना था तो यहाँ मात्रक रखे थे हम लोग एप्सिलॉन not का। हम एप्सिलॉन not का यहाँ बीमा रखेंगे, M L Q T inverse four I inverse two, तो पलट जाएगा तो M inverse L inverse three T के पावर फोर आई स्क्वायर। ये आपका एप्सिलॉन not का बीमा हुआ। ये एप्सिलॉन not का मात्रक और ये एप्सिलॉन not के बीमा। इसी हम मात्रक की बात कर रहे थे कि कॉपी में बाय मिस्टेक जो है मीटर इन्वर्स था तो मीटर इन्वर्स टू होगा, इसको आप लोग ज़रूर नोटिस करिएगा। यहाँ हम लोग एप्सिलॉन not के मात्रक और एप्सिलॉन not के बीमा के बारे में देख लिए, एप्सिलॉन not का मात्रक और एप्सिलॉन not की बीमा क्या होगा। इसके आगे जो है हम लोग कुछ और पॉइंट्स पर बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। अभी हम अगले पॉइंट पर बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। तो अगला पॉइंट हमारा क्या है, जैसे छः नंबर ये नोट हो जाएगा। एक पॉइंट आपको याद होगा, एफ समानुपाती वन बाई are square. हम पढ़ाए हैं कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो एफ समानुपाती वन बाई आर स्क्वायर. समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे, कांस्टेंट देंगे, तो हमने कांस्टेंट दिया के, तो एफ इक्वल टू के बटा में आर स्क्वायर. तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, F into R square equal to K constant. और अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको नोटिस करना है कि कांस्टेंट के दिया हुआ है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे ही एक तरफ कांस्टेंट दिया हुआ है, दाहिने में एल एच एस में या आर एच एस में किसी एक तरफ कांस्टेंट है, तो इसको हम लिख सकते हैं F one R one square equal to F two R two square equal to F three R three square equal to dot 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 dot.
हमें सबसे मतलब नहीं है, हम दो से मतलब है, तो हम लिख सकते हैं F one R one square equal to F two R two square. हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। यदि ऐसा है तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, एफ वन बटा में एफ टू और are to बटा में आर वन का होल स्क्वायर, हम ऐसा भी लिख सकते हैं। F one R one square equal to F two R two square, या हम ऐसा भी लिख सकते हैं एफ वन बटा F two equal to R two बटा आर वन में होल स्क्वायर। तो एफ समानुपाती वन बाई are square, समानुपाती का चिन्ह हटाया, कांस्टेंट दिया के, तो के हमारा दाहिने तरफ रह गया और जैसे ही एक तरफ कांस्टेंट आया हम ऐसे लिख सकते हैं। हमने फर्स्ट ईयर में एलेवेंथ में बहुत बार ऐसा बात किया है। जो नए विद्यार्थी हैं, जो पहली बार इस सब चीज़ों को देख रहे हैं, हम उनके लिए थोड़ा सा हम इसको कन्फ्यूजन को दूर कर दे रहे हैं। जैसे समझिए, मान लीजिए कि x into y equal to दिया हुआ है सौ, मान लीजिए ऐसा एग्जाम्पल है कि x into y equal to सौ, सौ यानी यही कांस्टेंट हो गया के, सौ यानी फिक्स हो गया, कांस्टेंट हो गया। तो x into y equal to सौ दिया हुआ है, तो हम इसको x को एक माने तो y को सौ, तो ये हमारा सौ, x को दो माने तो y का पचास, तो ये सौ, x का चार माने तो y को पच्चीस, तो ये सौ, x को पाँच माने तो y को बीस, तो ये सौ, x को दस माने तो y को दस, ये सौ। इस तरह से ये सौ मतलब हुआ कि ये दाहिने तरफ नहीं बदलेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कांस्टेंट है, इसका मतलब है कि कुछ भी हो जाए ये दाहिने तरफ बदलने वाला नहीं है। और जब ऐसा है तो हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं ना कि एक गुना सौ बराबर दो गुना पचास बराबर चार गुना पच्चीस बराबर पाँच गुना बीस बराबर दस गुना दस बराबर, इस तरह से करके हम लिख सकते हैं ना। जब दाहिने तरफ हमारा सब सौ ही है, बराबर है, कांस्टेंट है, ये बदलने वाला नहीं है, तो हम ऐसा तो लिख सकते हैं। यही है हमारा एक्स वन वाई वन बराबर एक्स टू वाई टू बराबर एक्स थ्री वाई थ्री बराबर एक्स फोर वाई फोर बराबर डॉट डॉट, यही सब। यही हमने एक बेस बनाया है। आप याद रखेंगे कि यदि एक साइड में कांस्टेंट आ जाए एल एच एस में या आर एच एस में, तो हम लोग डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हैं। और चूँकि न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए हमें तीन चार टर्म नहीं चाहिए, दो ही टर्म चाहिए, एक एल एच एस और एक आर एच एस। तो हमने एक एल एच एस ले लिया और एक आर एच एस ले लिया। कोई स्टूडेंट सवाल कर सकते हैं कि सर ज़रूरी है कि हम एफ वन आर वन और एफ टू are to ही लेंगे? नहीं बहादुर, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप एफ वन आर वन और एफ थ्री आर थ्री भी ले सकते हैं, एफ टू are to और एफ थ्री आर थ्री भी ले सकते हैं। कोई भी दो टर्म, एक एल एच एस और एक आर एच एस आप कोई भी ले सकते हैं। अब हम बात करें इस सूत्र के इस्तेमाल की।
इस सूत्र का इस्तेमाल कहाँ करेंगे? इस सूत्र का बहुत ही अधिक इस्तेमाल होगा। हम एलेवेंथ में भी गुरुत्वाकर्षण चैप्टर में इस सूत्र को पढ़ाए हैं। एलेवेंथ में गुरुत्वाकर्षण में हमने ये सूत्र को पढ़ाया है। इस सूत्र का इस्तेमाल कहाँ होगा तो कुछ क्वेश्चन समझ लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा। दो आवेशों के बीच की दूरी यदि दोगुनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल कितना हो जाएगा? दो आवेशों के बीच की दूरी यदि 50 प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उनके बीच लगने वाले बल में कितने प्रतिशत की कमी हो जाएगी? यदि दो आवेशों के बीच की दूरी 10 सेंटीमीटर है और उनके बीच लगने वाला बल 50 न्यूटन है तो यदि उनके बीच की दूरी 40 सेंटीमीटर हो जाएगा तो उनके बीच लगने वाला बल कितना होगा? इस तरह के सभी सवालों का जवाब हम इसी सूत्र के आधार पर, इसी सूत्र के अनुसार देंगे। ये ज़रूर आप लोग नोटिस करिएगा। एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही हाई फाई फार्मूला है। अभी हम एक इसमें का लास्ट पॉइंट चर्चा करने जा रहे हैं, जिसको आप लोग नोटिस करिएगा, ध्यान दीजिएगा कि क्या हम बताने वाले हैं। बहुत ही बेहतरीन पॉइंट चर्चा करने जा रहे हैं, नोटिस करिएगा। दो आवेशों के बीच, दो आवेशों के बीच, दो आवेशों के बीच वायु में लगने वाला बल बराबर एफ। दो आवेशों के बीच वायु में लगने वाला बल बराबर एफ, तो एफ नहीं एफ नॉट, तो एफ नॉट बराबर one by four pi epsilon naught Q one into Q two बटा आर स्क्वायर, समीकरण नंबर एक। यहाँ तक हम उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, हम क्योंकि हम डायरेक्ट पढ़ाए हैं। इसके बाद पुनः उन्हीं दो आवेशों के, पुनः उन्हीं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाला बल, पुनः उन्हीं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाला बल, इस बार वही दो आवेश है लेकिन इस बार माध्यम में लगने वाला बल, मीडियम में, ये शून्य में लगने वाला बल एफ नॉट, ये मीडियम में, माध्यम में, एम से मीडियम, माध्यम में लगने वाला बल है एफ एम, और माध्यम में लगने वाले बल का सूत्र हम पढ़ाए हैं, आपको याद होगा, one by four pi epsilon naught epsilon R.
Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर. दो आवेशों के बीच वायु में लगने वाला बल हम पढ़ाए हैं one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square, और दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाला बल पढ़ाए हैं one by four pi epsilon naught into epsilon R Q one into Q two by R square. ये एम हमारा मीडियम के लिए, माध्यम के लिए है, समीकरण नंबर दो। और हम आशा करते हैं कि आपको ये दोनों सूत्र पहले से पता होगा। ये दोनों सूत्र हम पिछला वीडियो में बताए हैं। यदि आप पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले पिछला वीडियो देखिए, तब आप इस वीडियो को देखिए। समीकरण एक भाग दो से, मतलब एक में दो से भाग देने पर एफ नॉट बाटा F M equal to one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square बटा one by four pi epsilon naught epsilon R Q one into Q two बटा में आर स्क्वायर. तो one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught cut जाएगा, क्यू वन क्यू टू कट जाएगा, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा, और बच गया ये एप्सिलॉन आर केवल। ये चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा स्टेप में है, चल जाएगा ऊपर, तो ऊपर चल जाएगा तो ये होगा एफ नॉट बटा F M equal to epsilon R. ये एक सूत्र हुआ, ये एक पॉइंट निकल के आया कि एफ नॉट बटा F M equal to epsilon R, F naught बटा F M equal to epsilon R. इसको हम कह सकते हैं कि एफ नॉट और एफ एम के अनुपात को एप्सिलॉन आर कहते हैं। शब्द को समझिए, एफ नॉट और एफ एम के अनुपात को एप्सिलॉन आर कहते हैं। अब एफ नॉट को शब्द में कहिए, एफ नॉट क्या है? तो दो आवेशों के बीच वायु में लगने वाला बल एवं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाले बल के अनुपात को एप्सिलॉन आर कहते हैं। दो आवेशों के बीच शून्य में लगने वाला बल एवं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाले बल के अनुपात को एप्सिलॉन आर कहते हैं। या हम ऐसा कह सकते हैं कि दो आवेशों के बीच शून्य में लगने वाला बल एवं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाले बल के अनुपात को आपेक्षिक परावैद्युतांक या आपेक्षिक विद्युतशीलता, जिसके हम बात कर रहे थे, याद होगा, एप्सिलॉन आर को बहुत सारे नाम हैं, आपेक्षिक परावैद्युतांक, आपेक्षिक विद्युतशीलता, आपेक्षिक परम विद्युतशीलता, जो भी हम आपको पता है, एस आई सी, द्विविद्युत नियतांक, कोई भी नाम है, सब वही है। तो दो आवेशों के बीच शून्य में लगने वाला बल एवं दो आवेशों के बीच माध्यम में लगने वाले बल के अनुपात को हम एप्सिलॉन आर कहते हैं। चूँकि ऊपर भी बल है और नीचे भी बल है, तो इसका भी मात्रक न्यूटन है, इसका भी मात्रक न्यूटन, न्यूटन न्यूटन कट गया, मतलब एप्सिलॉन आर का कोई मात्रक या बीमा नहीं होता।
एप्सिलॉन आर का कोई मात्रक एवं बीमा नहीं होता है। इसका मान एक से लेकर अनंत तक होता है। इसका मान कम से कम वायु के लिए एक और अधिक से अधिक धातु के लिए अनंत होता है। इस तरह से ये हमारा पॉइंट समाप्त हुआ। कुलाम्स लॉ से रिलेटेड नोट हमारे इतने ही हैं। हम अगले वीडियो में कुलाम्स के नियम की सीमाएं और कुलाम के नियम की विशेषता लेकर के मिलेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। हम जिसमें कहीं भी प्रॉब्लम हो, किसी भी स्टूडेंट को हम बार बार बोल रहे हैं, किन्हीं को कुछ भी प्रॉब्लम हो आप बेझिझक कॉल कीजिए, क्योंकि हम लोग भी आप लोग के समय में आप लोग को समझाने के लिए, आप लोग को समय देने के लिए हर तरह से तैयार हैं। लेकिन थोड़ा बहुत कभी-कभी हम लोग भी व्यस्त रह जाते हैं, कभी स्वास्थ्य हम लोग का इशू हो जाता है या कुछ भी रीज़न हो सकता है, तो जवाब देने में देरी हो सकती है। लेकिन आप कॉल करने में झिझक ना करें। आप दिन में कभी भी किसी भी समय कॉल करके व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप सवाल कर सकते हैं। कहीं भी किन्हीं को प्रॉब्लम हो, हम उस प्रॉब्लम को दूर करेंगे। तो इस पॉइंट को ज़रूर नोटिस कीजिएगा। ये सब बहुत ही बेहतरीन क्लास है। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।